हाँ, CET 10 प्लस 2 वालों के लिए एक छोटा सा पैकेज है वो पैकेज ये है कि आपकी एक्जाम डेट फाइनल हो चुकी है 22, 23 इसको तो वेसा मान के चलते हैं कि अब 20 दिन अगले महीने के 5 दिन इस महीने के कल से हैं 26 तारीक से हैं 25 दिन पर मान के चलते है 25 डेज मैंने एक बात लिखिये CET 10 प्लस 2 जो भी 10 प्लस 2 देंगे एक्जाम उनको पास कराने की मेरी गैरंटी है ये गैरंटी है पकी बात है ये कंडिशन एक ही है कि जो भी वीडियो या क्लासिज आपको दी जाएगी उसको प्रॉपर लेनी है और हातों हात उसको याद करनी है जो भी प्लान में आपको भी बता रहा हूँ वो आपको फोलो करना है बात आती है कि इस सेनल पर क्यों तो इस सेनल की उपर अपन CET के 20 दिन क्लास रखेंगे एतिहासिक सेरीज को 20 देज रोकेंगे रोकने का मतलब यह नहीं है कि करनी है आप खुद सोचेंगे 20 देज में कर क्या रहे हैं अपन वो ही चीज करें जो एतिहासिक सेरीज में भी हो रही है उसके बाद में यहाँ पर रीट और बेच चलेगा और जो अपना टू पोइंट हो है वहाँ पर पशु प्रीचरी कॉंटीनियू क्लास से चलती जाएगी एक बार आप इध्यान से सुनो M.E.C.L.S. के उपर अपने CET 10 प्लस टूप 20 देज क्लास से चलने वाली है जो रीट वालों के लिए भी बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द होगी इसमें क्या है कि अपने क्या करने वाले है राजस्तान जीके इसके अंदर आपको पता है वैसे तो 14-15 सब्जेक्ट आ रहे है तो राजस्तान जीके CET के अंदर आ रहा है बिल्कुल आ रहा है काफी बड़ा वेटेज भी है तो अब क्या कर रहे है अपन राजस्तान जीके में क्या क्या आ रहा है राजस्तान हिस्ट्री राजस्तान कल्चर राजस्तान जोग्रफी राजस्तान पॉलिटी और राजस्तान एक्रोमी मैंट लिख सब नहीं सबसक्रांब बाहिए तो यहांपर मैं आपके earth गंटो हो चाहे चाहे 6 गंटो को चाहे 7 गंटो हो एक बड़ी बड़ी क्लासिस रखेंगे सुबर फास्ट क्लास होगी वो उसके अंदर अपन जबर्दस तरीके से तीन सो चार सो पांच सो जितने भी क्योशन लेंगे ले किया हूंगा मैं बहुत ज्यादा इंपोरटेंट होंगे ऐसा नहीं कि सिर्फ पिछली सालों के होंगे जो जैसा हर कोई agile going अभी करवा रहे है अभी graduation देके आईंगे कfunding सता पता लग जाएगा कि पिछली सालों रिपीट होते हैं कि बिलकुल तक सभी मोंगे तिन तीन सो चार्शार जोत्रें बनते हैं कुल्चर अलग जोग्रोफी अलग पॉलिटी अलग एकनौमी अलग रोजाना की एक होगी आज हिस्ट्री की टाइम टेबल बता दिया जाएगा तो अगले दिन कल्चर फिर जोग्रोफी पॉलिटी फिर एकनौमी प आपको MV classes 2.0 पर मिल जाएगा क्योंकि जब course 2.0 पर करवाई है तो टोपिक जो 24 में कराना चाहता हूं भी 24 ज़रूरी है वह वह वहाँ पर पढ़ लो एक दो दिन क्योंकि यह सीरी जपन स्टार्ट करने जा रहे हैं 28 तारीक से क्योंकि 27 तारीक तक आपके खूफ सार हांस हांस के पागल हो जाओगे और नदियाद हो जाएगे इतनी गजब के ट्रेक बताईए यह बी टूपोइंट ओपर अपलोड कर दी मैंने आज और जीले पहले कर दी टूपोइंट ओपर और बांध का अभी आ रहा है पांच ही मिनिट के अंदर-अंदर टूपोइंट बाकी सबी टॉपिक नहीं करवाएंगे डाइरेट क्योशन लोगा वह टॉपिक है आप खुब सारे बच्चे कहेंगे इसर थेयोरी क्यों नहीं करवाई वह मैंने उसको थेयोरी में से ही मनाना है मैं लाइन-लाइन से क्योशन मना के याद करवा दूँगा तो बात एक ही क् याद थेयोरी लिखनी पा रहे हैं आपके पास टाइम कम है नम्मर उप क्योशन दे दूँगा तो उनको पढ़ने मासानी रहेगा आराम से पढ़ लोगी बात तो यह कि तरीका अपनाना है याद करने का ठीक है क्योंकि यह नोकरी ने लगए इसमें सरफ एंटरंस एक्जा वैरी स्लेक्टर कंप्यूटर पूरा का पूरा कंप्लीट के सबक्ट है विलोंशक प्रियावाची जो आपके अनेकार तक शब्सकत इनकी सब एक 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 वन शोट मैं आपको जल्दी कलपर सुन में डालने वाला हूं ताकि आप इसको एक बार देख लेना बाकि हिंदी की भी दो से तीन बड़ी मेरा थाम रखने वाला हूं सुपर पास्ट जो कि आपके पांच बांच भांच छे गंटे की होगी बात आती इंगलीश की तो इंगलीश का जैसे बीएश्टिस्टी के अंदर जंडे गाड़ेते हैं नहीं गाड़ेते पताओ वैसा का वैसा है के के अफसूल बड़ा हो सकता है लेकिन बहुत शांदार होगा बहुत शांदार पास होना है अंदर नहीं गुसने हैं वह आगे की बात है पहले पास हो जाओ यह भी एमवी क्लासे टू पॉइंट ओपर ठीक है और एक रिजनिंग का के अफसूल जो का आपकी बीएक्सिसी मे अप्लोड करेंगा और करंड जीए करंड जीके के बारे में काफी अच्छा कंटेंट ट्यार करके यह भी छह साथ गंटे के अपलोड कर देंगे तो यह सारी बाते हैं जो आपको ध्यान रखने हैं 14 क्लास होगी 14 क्लास इस फिपट्येंग देज तक चौन दिन तक लगातार यह चलेगी कब से स्टार्ट होगी तो इसको अपने स्टार्ट कर देते हैं 28 तारीक से इसको स्टार्ट कर देते 27 को आप एक्जाम देके आजाओ क्योंकि रोजिशन हो वाले भी खूब सार हैं उनको पता लग जाएगा कितने मामला बैठा नहीं बैठा तो अपर 10 प्लस तू देना ही देना है क्योंकि खूब सारी वेकरेंस अटेन प्लस टू के लिए है तो टेन प्लस टू हाले तो हैं तो 28 अपनी प्लान स्टार्ट कर देंगे जब तक 26 और 27 दो दिन के इंदर में आपको जितना टॉपिक मुझे करव अपने क्लास स्टार्ट हो जाए तीक है ना लगातार फिर अपने 15-16 दिन जो भी होगे कॉंटिनू चलाएंगे सभी की बस उन नम्रों को आपको घोट के पीना है और घोट के पीने का मतलब यह तो है नहीं कि कोई पाणी में गाल के पी होगे तरीका एक ही है कि उनको कम से कम 3-5 बार पढ़ देना 3-5 बार पढ़ देना और फिर दिन पर भलें कहीं बढ़कते फिर ना क्योस्टन यहीं से आएगा वह क्योस्टन आपको मार्केट मिलने वाले हैं कुछ उनमें से निकाले वह पूरत मिलने नहीं कोई कि बहुत तगड़ा कंटेंड वह मैंने तो करन चालीस परसेंट नमबर आराम से नहीं 50 परसेंट आएंगे हंसते खेलते आएंगे यह 20-25 दिन लेकिन आपको पढ़ना बहुत ज़्यादा पड़ेगा आंके सुजा लेना नींद को भूल जाना कम से कम 14-15 गंटे पढ़ना है अगर 15 आर्ट पढ़ोगे तो 12 गंटे का चलना ताकि 12 गंटे कम से कम स्टेडी को जाए यह द्यान रखना है यह कैसा लगा प्लान जरूर बताना बहुत शांदार प्लान है और इसमें क्या फाइदा रीट वालों के यह कंप्लीट रीट के इंदर आ रहा है आपने तो रीट के लिए जबरदस तरीके से रिविजन एक अधर टोपिक ना भी आएगा तो कोई बात नहीं क्या फरक पड़ता है इंडियन जो इंडियन का थोड़ा छोड़के बाकि रीट में अच्छा इंडियन थोड़ी बहुत आई रही है तो सारी बाते हैं आपके यहां पर बहुत ज़्यादा एलफुल है खुब हिंदि- फिप्टिन डेज तक जो भी यह अपना यह मेराथन क्लासे जो भी होगी पांस से छे गंटे की यह सब की सब अपने इसी चैनल पर होगी एंडिक लासे पर और अगर कुछ मुझे टोपिक करवाने हैं तो वह फिर वहां होंगे जो पशु परिचर के लिए बहुत ज्यादा कि अपने मेंटियाँ से चलती रहेंगी पशु परिचर की जो की चली रही है अब जो भी टॉपिक करवाए जां रहा है सब परिचर के लिए यह तो वह फिर चलती रहेंगी हैं और जैसे ही कंप्लीट होगी 223 तारीक को उसके बाद में इस एनल की उपर अपने रीट का एक बहुती फ्रेश बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं बहुती शांदार और उसके साथ में BSTC 2025 क्योंकि लगबक्स लेबस सहम है तो दोनुचीज जितनी कॉमनों पहले कर लेंगे अलग-लग प्रेलिस्ट बना देंगे तो यह चीज़ें यहां पर अपनी कॉंटीनू चलेगी औ क्योंकि यह 14 जो हैं बहुत ज्यादा टॉप लेवल के आपकी शेर्शन होने वाले हैं फिर भी आपको यह साल लगे कि सर इस पर थोड़ा स्पेशल कोई टॉपिक बता देना किस टॉपिक पर थोड़ा और बता दो तुम्हें कर दूँगा बाकि मेरे साफ से इनके बाहर टीक है ना क्योंकि मातर 40 परसेंट नो नेगेटिव मार्किंग नेगेटिव मार्किंग नेगेटिव मार्किंग जब नहीं तो दिकत कहा है आरा हम सच्छे अपर पूरे कि लेकिन कभ छेपेंगे थोड़ी बहुत बातिया अगर सुनी होगी ना इर्दगर्द आस पास भी तो ही हो पाईगी और जो छे गंटे की क्लास इन अपनी अपनी राजस्तान मिड़ा इलुस्ट्री की वह चे गंटे वाली जो क्लास है उसका भी निचोड मिल जायेगा एक साक्योशन उरलूंगा इसके अंदर राजस्तान हिस्ट्री की जो आपके क्लास होगी पांच शे ग भोटके पीजाना विश्वास करना आराम से हस्ते खेलते पास हो जाओगे तो यह चीज थी बाकि यह पन और भी किसी भी टॉपिक पर को कि यह सर यह टॉपिक थोड़ा मुश्किल इस पर सेफरेट वीडियो बना दो सेफरेट क्लास बना दो तो वह मैं आपके लिए कर क्योंकि पांच गंटे से पहले तो शाहिदी कोई क्लास कंप्लीट होगी और कोई और ज्यादा बड़ी होगी तो फिर दिन में चला लें कभी से संडे होगी आज सूबह से लेकि शाम तो आपन मदब डिसाइड कर लेंगे टाइम का को इश्यू नहीं है पढ़ने वालों के